Highest selling Punjabi artist और पंजाबी इंडस्ट्री को एक नई ऊंचाई पर लेके जाने वाले singer Amar Singh Chamkila.
Please subscribe to our channel.
So guys hello, मैं हूं कोमल पूनिया और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं अमर सिंह चमकीला का ट्रेलर रिव्यू। तो इसमें आप diljit dosanjh को अमर सिंह चमकीला के रूप में देखेंगे और वहीं उनकी पत्नी अमरजोत कौर के रूप में आप parineeti chopra को देखेंगे। अमर सिंह चमकीला तो कहानी एक संगीत से जुड़ी हुई है और उससे रिलेटेड एक ऐसे लड़के की है जो संगीत से प्यार करता है। एक ऐसा लड़का जो सॉक्स बनाने वाली फैक्ट्री में काम करता है सिर्फ अपने चंद गुजारे के लिए। और इसके ट्रेलर को देखकर तो यही लग रहा है कि ये इस साल की बेस्ट एल्बम में से एक निकलेगी। एक ऐसा लड़का जो स्टेज पर जाते ही संगीला से चमकीला बन जाता है। पंजाब की मिट्टी से उठा हुआ एक ऐसा सिंगर जिसकी आवाज़ लोगों के दिलों में इतनी घर कर जाती है कि लोग हुंकार से कहते हैं कि तू तो अपना है चमकीला,
लेकिन तू अपना है चमकीले।
और उसकी इसी शोहरत को देखकर कुछ लोग उनसे इतने जलते हैं कि वो उनके गानों पर बहुत ज़्यादा इशू उठाने लग जाते हैं। और इसमें हम ये भी देखेंगे कि अमरजोत कौर उनकी लाइफ में कैसे आई और उन्हें ये शोहरत कैसे मिली।
उस्ताद जी को लड़की चाहिए होती थी ना, मतलब अखाड़ों में गाने के लिए।
आपने कोई गीत सुना मेरा? सुना है जी।
इसी चमकीले की शोहरत को देखकर कुछ लोग जलने लगे थे और वो इन्हीं के गानों के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम उठाने लगे थे कि चमकीला अपने गानों में महिलाओं के लिए भद्दी बातें करता है।
ऐसी बातें लिखता है औरतों के बारे में। जी।
गंदे गाने गाता है चमकीला।
अब तो हमें देखना ही पड़ेगा कि इस मूवी में कि अमर सिंह चमकीला की आखिर स्टोरी क्या है। हमारे मन में सिर्फ यही सवाल पैदा हो रहा है ट्रेलर देखकर कि अमर सिंह चमकीला को इतनी छोटी सी उम्र में क्यों मार दिया गया। अमर सिंह चमकीला का पूरा ट्रेलर सिर्फ उनके किरदार diljit dosanjh के इर्द गिर्द ही घूमता हुआ दिखाई दे रहा है और वहीं पर हमें parineeti chopra की एक छोटी सी झलक दिखाई दी गई है और वहीं पर इंट्रोडक्शन में इम्तियाज़ अली का वॉइस ओवर रखा गया है। और अब आपको ये मूवी नेटफ्लिक्स पर 12 अप्रैल 2024 को देखने को मिल जाएगी, तो इतना छोटा सा इंतज़ार तो आपको करना ही पड़ेगा। सो गाइज, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए और आप ऐसी ही ट्रेंडिंग मूवीज़, ट्रेलर और टीजर का रिव्यू देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा क्या आप अमर सिंह चमकीला के बारे में पहले जानते थे। अगर नहीं जानते थे तो हमें कमेंट सेक्शन में ये भी बताइएगा। Thank you.